अब तक आप लोगों ने टॉपिक पढ़ा था बुनियादी हरकत की अकसाम। अब आप पढ़ेंगे फ़रोई हरकत। बुनियादी हरकत की अकसाम, उसमें कौन कौन सी हैं? फैलाना, झुकाना, मरोड़ना। और अब है फ़रोई हरकत। फ़रोई हरकत में कौन सी होती हैं? वो हरकत जो बुनियादी हरकत से जन्म लेती हैं, यानी फ़रोई हरकत कहलाती हैं। फ़रोई हरकत बुनियादी हरकत का मजमुआ है। फ़रोई हरकत की अकसाम चलना, दौड़ना, उछलना, चढ़ना, फेंकना। चलना क्या है? चलना इंसानी जिस्म की एक फ़रोई हरकत है। खड़े होने की हालत में किसी एक कदम के बढ़ाने से चलने का अमल शुरू हो जाता है। यानी एक पंजा ज़मीन से जुदा होगा तो दूसरे पाँव की एड़ी ज़मीन पर होगी। दोनों पाँव की एड़ियों और पंजों पर वज़न यकसां हो, बाजू कुदरती अंदाज में कंधे के जोड़ से आगे पीछे झुलाते हैं। बाजू आगे की जानिब जाता है तो मुखालिफ टांग पीछे की जानिब आती है। इस पूरे अमल के दौरान धड़, कंधे और सर एक सीध में हों। चलने के मुख्तलिफ़ अंदाज़, सिर्फ़ पंजों के बल चलना, सिर्फ़ एड़ियों पर चलना, पाँव की बाहर वाली अतराफ पर चलना, पाँव का अंदरूनी इनहराफ पर चलना, पूरे पाँव पर वज़न कायम रखते हुए चलना। ये हैं चलने के मुख्तलिफ़ अकसाम। और आगे है दौड़ना। दौड़ने का जो अमल है वो चलने की निस्बत तेज़ हरकत को दौड़ना कहते हैं। दौड़ते वक्त दोनों पाँव का राब्ता लम्हा भर के लिए ज़मीन से ख़त्म हो जाता है और दौड़ते वक्त पंजों पर दौड़ा जाता है। दौड़ने का म्यार तेज़ी से परखा जाता है। तेज़ रफ्तारी के लिए जिस्म की ताकत के साथ साथ टखने, घुटने, कूल्हे, कंधे, कोहनी और कलाई के जोड़ों की कारकर्दगी और दौड़ने के दौरान इनमें हम आहंगी का होना बेहद ज़रूरी है। दौड़ते वक्त पाँव के पंजों का रुख सामने की जानिब होना चाहिए। कदम आगे बढ़ाते वक्त घुटने को ऊंचा उठाते हुए मुखालिफ पाँव के साथ मुखालिफ बाजू को तेज़ी के साथ झुलाना चाहिए। पाँव की तरह बाजुओं से भी जिस्म को आगे धकेलने में मदद मिलती है। ये चल दौड़ने का अंदाज़ है। दौड़ने के मुख्तलिफ़ अंदाज़, सीधे दौड़ना, फ़ज़ा में किक करते हुए दौड़ना, एक ही जगह पंजों पर घुटनों को ऊपर उठाते हुए कभी तेज़ और कभी आहिस्ता दौड़ना, झुककर हाथों से ज़मीन को छूते हुए दौड़ना, दाएं बाएं और आगे पीछे दौड़ना, यानी मुख्तलिफ़ अतराफ में दौड़ना और दौड़ते दौड़ते रुकना, फिर दौड़ना, फिर रुकना और फिर दौड़ना। ये दौड़ने के मुख्तलिफ़ अंदाज़ हैं। उछलने का अमल बुलंदी या किसी रुकावट को अबूर करने या उछल कर फासला तय करने के लिए अंजाम दिया जाता है। इसमें कोई रुकावट आपके रास्ते में आ जाती है, जैसे हर्डल रेस वगैरह, कि आपने अपने पूरे जिस्म को ऊपर उछालना होता है।
उछलने के लिए पहले घुटनों और टखनों में झुकाव पैदा किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लचक हासिल हो सके। इसके साथ बाजुओं को तेज़ी से ऊपर की जानिब झुलाया जाए झुलाया जाए, क्योंकि बाजुओं के झुलाव से भी जिस्म ऊपर उठाने में मदद मिलती है। उछलने यानी छलांग चार मुख्तलिफ़ मराहिल पर मुश्तमिल होती है और ये चारों एक मुसलसल हरकत में मुदगम होते हैं। उसमें मुख्तलिफ़ मराहिल कौन कौन से हैं? सबसे पहले उछलने के लिए आपको दौड़ना पड़ता है। दौड़ के आए, फिर आपने उछलना है, उसके बाद उड़ान है। थोड़ी सी देर के लिए आपका ज़मीन से राब्ता ख़त्म हो जाता है, आप फ़िज़ा में रह जाते हैं, उसको उड़ान। और फिर है लैंडिंग, उतरना। उसके बाद आप ज़मीन पर आ जाते हैं। उछलने के मुख्तलिफ़ अंदाज़। उछलते हुए घुटनों को छाती से लगाना, उछलते हुए टांगों और बाजुओं को अतराफ में खोलना, पंजों के बल आगे पीछे और दाएँ बाएँ उछलना। आगे है चढ़ना। किसी वसीले या सहारे से ज़मीन को छोड़कर ऊंचाई की जानिब जाने को चढ़ना कहते हैं। चढ़ने के अमल के दौरान वज़न को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल किया जाता है। चढ़ने के दौरान पकड़ना, धकेलना, खींचना और जिस्म को सुकेड़ने जैसे अवामिल सर अंजाम देने पड़ते हैं। चढ़ने के मुख्तलिफ़ अंदाज़, लटके हुए रस्से से हाथों और पाँव की मदद से ऊपर चढ़ना, छत पर बाँस की सीढ़ी की मदद से चढ़ना, दरख्त और दीवार पर चढ़ना, फेंकना। हाथ में पकड़ी हुई किसी चीज़ को ऊँचा या दूर फेंकने का अमल फेंकना कहलाता है। फेंकने के अमल के दौरान जिस्म जिस्मानी ताकत के अलावा दौड़ने, झुलाने, घुमाने के अमलों से ज़्यादा तवानाई हासिल की जाती है। किसी चीज़ को ज़्यादा ऊँचा या दूर फेंकने के लिए ज़रूरी है कि जिस्म और हाथ की क़ुव्वत को यकजा करते हुए इस्तेमाल किया जाए। फेंकने के मुख्तलिफ़ अंदाज़। बाल को ज़्यादा से ज़्यादा ऊँचा फेंकना और पकड़ना। रबर रिंग एक दूसरे की जानिब फेंकना और पकड़ना। बाल को दीवार पर मारना और फिर उसे पकड़ना। दूर खड़े साथी की जानिब बाल फेंकना और पकड़ना। इसमें जो है उछलना, ये जंप्स की मुख्तलिफ़ इकसाम हैं। नहीं, जंप के लिए आपको ये इन चार मराहिल से गुजरना पड़ता है। तालीम जिस्मानी में छलांग लगाना, यानी ऊँची छलांग लगाना या लंबी छलांग लगाना, दोनों के लिए आपको दौड़ना पड़ता है, उछलना और फिर उड़ान है और फिर उतरना है। उसके बाद जो है फैला, फेंकना, यानी गोला फेंकना, जैवलन फेंकना, जैवलन थ्रो, ठीक है, और शॉट पुट थ्रो, इनको जो है दूर फेंकना, फेंकने का अमल कहलाता है, ठीक है।